Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आज सभी बच्चे आप लोग? उम्मीद है कि आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। आइए दोस्तों, हम लोग हमारे आज के सुपर इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं। अगर आपने अभी तक Star IQ Education को नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लेना, अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करना इस पर्टिकुलर यूट्यूब चैनल को। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग अगर सीईटी मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए महाकाल कैप्सूल बैच है एक। Star IQ application के स्टोर सेक्शन में जाइएगा और उस बैच को आप इजीली अवेल कर सकते हैं। सुपर इंपॉर्टेंट बैच है आपके लिए वो। आइए पहला सवाल आज पढ़ते हैं, क्या है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री किस जिले से दोबारा से जनसंवाद कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। आपको याद है जनसंवाद कार्यक्रम अभी मई महीने के अंदर जनसंवाद पोर्टल आया था और आपके लगभग ये अप्रैल महीने से कार्यक्रम चल रहा है। और इस कार्यक्रम के दौरान हो क्या रहा है कि मुख्यमंत्री गांव में जाते हैं, गांव से लोगों की बातें सुनते हैं और उनका सॉल्यूशन करने की कोशिश कर रहे हैं। यही है जनसंवाद कार्यक्रम। और जनसंवाद कार्यक्रम अब दोबारा से स्टार्ट करेंगे मुख्यमंत्री जी महेंद्रगढ़ से, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का ठीक है। आज इसे स्टार्ट करेंगे, यानी कि 28 जुलाई से महेंद्रगढ़ जिले के कनीना से जनसंवाद कार्यक्रम की शुरुआत फिर से की जाएगी। इसमें लोगों की समस्याओं के सुन के उनके मौके पे ही उनका निपटान किया जाएगा। और अब तक कहाँ कहाँ पे हो चुका है सर ये जनसंवाद, तो ये भिवानी हुआ था, उसके बाद पलवल हुआ था, कुरुक्षेत्र था, सिरसा है, महेंद्रगढ़ के अंदर भी हो चुका है। महेंद्रगढ़ के अंदर तो एक नई उप तहसील भी आई आपकी आई थी, याद हो तो आप लोगों को, ठीक है। और इसके अलावा सिरसा तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा था क्योंकि डबवाली को पुलिस जिला बनाया गया था। तो ये जनसंवाद कार्यक्रम के तहत कई सारी ऐसी घोषणाएं हैं जो एग्जाम में पूछी जा सकेगी और करंट अफेयर भी काफ़ी अच्छे खासे बन रहे हैं। वैसे सबसे पहले एग्जैक्ट तारीख की बात बताऊं तो शुरुआत हुआ था ये 2 अप्रैल भिवानी से स्टार्ट हुआ था ये, ठीक है ना। और भिवानी के अंदर आपको एक याद होगा, एक गांव है चांग गांव। इस चांग गांव को महाग्राम योजना में शामिल किया था उस समय में। अच्छा, महाग्राम योजना क्या है? जहाँ पे 10,000 से ज़्यादा आबादी वाला जो गांव होता है ना, उसको महाग्राम योजना में शामिल किया जाता है। और इसका मतलब है सीवरेज लाइन वगैरह कनेक्ट कर दी जाती है। जैसे शहरों में सीवरेज लाइन होती है ना, वैसे वैसे गाँव में भी सीवरेज लाइन की व्यवस्था हो जाती है। यही है महाग्राम योजना का सीधा सीधा उद्देश्य है आपका। और महेंद्रगढ़ के नारनौल नांगल चौधरी में ऑलरेडी जनसंवाद हो चुका है। अब कनीना से आज स्टार्ट होने जा रहा है ये जनसंवाद कार्यक्रम। ये मई महीने में ही एक लॉन्च पोर्टल भी लॉन्च कर दिया था मुख्यमंत्री जी ने, क्योंकि ऐसा था कि अप्रैल महीने में जैसे जनसंवाद करते थे, अब कोई कागज पे बात लिख लेते थे, ऐसे तो है नहीं कि सारी समस्याएं एकदम में सॉल्व होएगी। अब वो कागज पे आपको पता ही है कि आजकल जमाना ही डिजिटल है देखा जाए तो, तो वो तो फिर कब तक चले, इस करके उनको पोर्टल पे अपडेट कर दिया जाए और उनको फिर एक हाई अलर्ट नोटिफिकेशन के तहत ऐड कर दिया जाए। इन फ्यूचर जब भी जरूरत हो या यूं कहिएगा उसका सॉल्यूशन जो है ना फिर टाइम टू टाइम हो सके आपका। तो मुख्यमंत्री जी ने जो है ना जनसंवाद पोर्टल लॉन्च किया है, ठीक है। और ये नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के अंडर आता है, इसको एनआईसी के नाम से जानते हैं हम लोग।
हाल ही में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत केंद्र सरकार ने कितने लाख करोड़ रुपए की राशि अब तक सीधे किसानों के खातों में डाल दी है? तो अब तक जो है ना टोटल 2.60 लाख करोड़ रुपए की राशि सीधे किसानों के खातों में ट्रांसफर कर दी है। ये अभी रिसेंटली 14 नंबर की किस्त आपके अकाउंट में शायद आई होगी। और ये किस्त क्या है पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ। देखो ऐसा है कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना फरवरी 2019 में स्टार्ट हुई थी। इसका लाभ स्टार्टिंग में मिलता था छोटे और सीमांत किसान के परिवारों को ही मिलता था। इनमें वो किसान शामिल थे जिनके पास दो हेक्टेयर तक की कंबाइंड लैंड होल्डिंग हो, मतलब लगभग दो हेक्टेयर की जमीन होनी चाहिए। और 2019 में स्कीम को फिर रिवाइज किया गया जून 2019 में। इसमें फिर सारे के सारे किसानों आ, किसान परिवार के लिए इसमें जो है ना एक्सटेंड कर दिया सभी के सभी किसान जो थे, मतलब जितने भी किसान हैं उनको। तो कुछ किसान को अभी भी हालांकि इस योजना से बाहर रखा गया है। उनमें से ये है कि जैसे जिनके पास में ज़मीन ज़्यादा है या कोई संवैधानिक पद पे बैठा है, कोई किसान परिवार से ही है, राज्य या केंद्र सर, सरकार में ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में काम कर रहा है या रिटायर्ड अधिकारी कर्मचारी है, तो उनको इस योजना का लाभ नहीं मिलता है। इसके अलावा डॉक्टर, इंजीनियर, वकील प्रोफेशन के साथ साथ दस हज़ार रुपये से ज़्यादा की जो मंथली इनकम ले रहा है या रिटायर्ड पेंशन ले रहा है या असेसमेंट ईयर में इनकम टैक्स भरने वालों को भी जो है ना इसमें बाहर रखा गया है। तो ये इन सबको एक्चुअली इस योजना का लाभ नहीं मिलता। नॉर्मल साधारणतः सामान्य किसान को इस योजना का लाभ दिया जाता है। इस योजना पे को रजिस्ट्रेशन करने के लिए पीएम किसान सम्मान निधि योजना के लिस्ट ऑनलाइन देखने के लिए PM Kisan dot G O V dot in पे एक वेबसाइट है इनकी, जहां पे कंप्लीट इनका जो है ना इन्फॉर्मेशन है। इसमें टोटल साल के छः हज़ार रुपये मिलते हैं। ये पेपर में कई बार आ चुका है, छः हज़ार रुपये मिलते हैं। छः हज़ार का मतलब है इसमें साल के ना दो दो हज़ार रुपये की जो है ना तीन किस्तें जारी की जाती है, ठीक है ना। दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तें होती हैं आपकी, तो टोटल साल के छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं इस योजना के तहत, ठीक है। और अभी मुख्यमंत्री जी ने यह भी कहा है कि urea gold sulphur coated urea का शुभारंभ भी किया जा रहा है हरियाणा में, जिससे अधिक पैदावार होगी। एक्चुअली इसको यूरिया गोल्ड कहते हैं, इस ये सल्फर कोटेड होती है। नॉर्मल जो आपकी यूरिया होती है ना वो ज़मीन में लगभग पैंतीस से अड़तीस परसेंटेज तक जो है ना वो नाइट्रोजन की पूर्ति कर पाती है या नाइट्रिफिकेशन कर पाती है। लेकिन जो ये सल्फर कोटेड यूरिया होगी ना, ये लगभग अठहत्तर से अस्सी परसेंटेज तक जो है ना ज़मीन के अंदर नाइट्रिफिकेशन का प्रोसेस पूरा कर पाएगी। तो इससे बेनिफिट होगा यही वाला। इससे बेनिफिट, सबसे बड़ा बेनिफिट पता क्या है, फर्टिलाइजर कम यूज होगा, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा डाल रहे हैं हम लोग। आप सोचिएगा जब कोई 35 परसेंट अड़तीस परसेंट रिजल्ट दे रहा है तो सोचो आप इस तक आने के लिए हमें दो बैग डालने पड़ेंगे, ये तो एक ही बैग डालना पड़ेगा, है ना। वैसे यूरिया पे सरकार बहुत सब्सिडी देती है, आपको पता होगा शायद इस बात का। ये यूरिया का जो कट्टा है या इसको बैग कह दो आप लोग, ये दो हज़ार रुपये के तकरीबन बनता है, एक दो हज़ार से ज़्यादा ही समझो। लेकिन सरकार इतनी सब्सिडी देती है कि किसानों को जो है ना ये ढाई सौ रुपये से तीन सौ रुपये के बीच में मिल जाता है आपका। वो कहीं जगह दो सौ चालीस है, कहीं दो सौ सत्तर है, साठ है, ढाई सौ से तीन सौ के बीच में मिल जाता है। कहने का मतलब ये है।
और सरकार चाह रही है कि फर्टिलाइजर का कम से कम यूज हो, इस करके सरकार ने ये सल्फर कोटेड यूरिया स्टार्ट की। अच्छा, ये सब्सिडी देती कौन है? सब्सिडी देती है केंद्र सरकार। तो केंद्र सरकार ने अब एक घोषणा की है कि अगर कोई राज्य कम से कम सब जो है ना यूरिया का यूज करेगा और उस राज्य को दी जाने वाली सब्सिडी का जो पैसा बचेगा ना, उस पैसे का 50% उस राज्य को एज ए ग्रांट के रूप में मिलेगा। ये मान लेते हैं हरियाणा राज्य के अंदर जो ना साल भर के अंदर यूरिया आती है, एग्जाम्पल से मान लेते हैं एक हजार करोड़ रुपए की यूरिया आती है। अच्छा, सरकार एक हजार करोड़ रुपए की यूरिया दे रही है, सब्सिडी पे दे रही है, ध्यान रखना, ठीक है ना। अब हरियाणा ने ना यूरिया कम, लागत कम कर दी, लागत कम है, डिमांड भी कम हो जाएगी अपने आप ही। हरियाणा ने क्या किया कि 500 करोड़ रुपए जो है ना उसकी यूरिया ली इस बार, 500 की बचा ली, ठीक है ना। अब 500 की बचा ली ना, तो बचे हुए पैसों का 50 परसेंटेज बच कितने गए, 500 बच गए ना, इसका 50 परसेंटेज यानी कि 250 करोड़ हरियाणा को एज ए ग्रांट मिल जाएगा फिर, ताकि यूरिया कम से कम यूज हो। बाकी आजकल एक नैनो यूरिया भी चली हुई है, नैनो डीएपी भी चली हुई है, बहुत अच्छा रिजल्ट तो किसान परिवार उसका बता नहीं रहे हैं, लेकिन हाँ ठीक है, एक सब्सिट्यूट चला है भारत के अंदर। मुख्यमंत्री जी ने एक लाख पच्चीस हजार प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र राष्ट्र को स्थापित करने के लिए प्रधानमंत्री जी का आभार जताया। पूरे भारत में इतने केंद्र हैं, ये चौदहवीं किस्त इसकी जो है ना वो जारी हो चुकी है अभी। अच्छा, एक बात और है, किसानों से ही मुझे एक ना एक एजेंसी याद आ रही है, नेफेड। एक तो हैफेड होता है, एक नेफेड होता है, ध्यान रखिएगा। इसका आ, बहुत इंपॉर्टेंट सिंपल सा ही फुल फॉर्म है, भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ लिमिटेड, ठीक है ना। इसका मतलब है नेफेड है आपका। इसके एमडी के रूप में जो है ना अतिरिक्त प्रभार अभी किसको दिया है, रितेश चौहान को दिया है। इसके न्यू एमडी बने हैं, ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। और ये वर्तमान में जो ना संयुक्त सचिव के रूप में कार्यभार संभाल रहे हैं अभी डियर, ठीक है ना। इसमें तीन महीने की अवधि के लिए या पदाधिकारी की नियुक्ति या आगे के लिए, मतलब इनको एक्स्ट्रा चार्ज दिया गया जब तक कोई नया और बन नहीं जाता तब तक के लिए तीन महीने का टाइम पीरियड के लिए, ठीक है। हरियाणा सरकार ने हाल ही में अंत्योदय परिवारों के लिए कौन सी योजना स्टार्ट करने का फैसला लिया है? तो हरियाणा सरकार ने अंत्योदय परिवारों के लिए योजना स्टार्ट करने का फैसला लिया है, बिल माफी योजना। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का ठीक है। हरियाणा सरकार अंत्योदय परिवार के लिए बिल माफी योजना स्टार्ट करेगी, जिसमें पिछले 12 महीने की मूल राशि का ही भुगतान करना पड़ेगा, जो अधिकतम छत्तीस सौ रुपये होगी। ब्याज नहीं देना, और ये पैसा एक साथ भी जमा करवा सकते हैं या ब्याज के रूप में देना, मतलब अलग अलग किस्तों में देना है तो छह किस्तों में भी जमा करवा सकते हैं। ये उन परिवारों के लिए है जो गरीब परिवार है, यानी कि अंत्योदय परिवार है, जिनकी परिवार पहचान पत्र के अंदर सालाना इनकम एक लाख रुपए तक या इससे कम आती है, उनके लिए है। भले इनका बिजली कनेक्शन चालू है या कटा हुआ है, फिर भी 12 महीने की औसत का लगभग डेढ़ सौ यूनिट तक या इससे ज़्यादा इतनी खपत थी तो उनको लगभग देना, यूं समझिएगा कि आपका जो पैसा है ना वो ऑलमोस्ट छत्तीस सौ रुपये ही देना होगा इनको, ठीक है ना। बिजली विभाग के द्वारा वापस जो है ना नहीं लिए जाने तक वैध रहेगी योजना। जो बिल की अव्यवस्था में पात्र अंत्योदय परिवार की विवादित राशि का 25% या छत्तीस सौ रुपये में आ, से कम जो है ना होगा, मतलब ये लिमिट है, मैक्सिमम इससे ज़्यादा नहीं हो सकता कम ये, ठीक है ना। इतना तो कम से कम मतलब जमा करवाना ही होगा ये, ठीक है।
वैसे हरियाणा के अंदर कृषि उपभोक्ताओं के लिए कृषि ट्यूबवेल कनेक्शन की स्वैच्छिक लोड घोषणा योजना 2023 में स्टार्ट की गई है। अपनी मर्जी से लोड जो है ना वो अपडेट करवा सकते हैं, सौ रुपये से ही पर किलोवाट जो है ना ऐड करवाया जा सकता है। Girls under 19 lawn tennis championship का खिताब हरियाणा राज्य ने जीता है। खैर इसी के साथ ये सेशन समाप्त करता हूं। आपके लिए क्वेश्चन है कि भारतीय मंदिरों में कौन सी विशेषताएं मिस्र के मंदिरों के पलायन जैसी दिखती है? लाट, विमान, गोपुर और शिखर। बताइए इसके बारे में आप लोग जो ना विस्तार से। स्टार आईक्यू एप्लीकेशन पे आप लोगों को पूरा हरियाणा जीके पीजीटी की अगर तैयारी कर रहे हो आप लोग तो हरियाणा जीके का हिम्मत बैच ले लीजिएगा। फॉर श्योर बहुत सारा कंटेंट है भाई एचपीएससी के लिए, मजा आ जाएगा पढ़ के, सच कह रहा हूँ। ग्रुप डी का भी बैच स्टार आईक्यू एप्लीकेशन पे है आपका। चंडीगढ़ पीआरटी का बैच भी रनिंग है, वो भी ले सकते हैं आप लोग। और सीटी मेंस के लिए तो महाकाल कैप्सूल बैच या क्रैश कोर्स, एमसीक्यू बैच, सभी बैचेज अवेलेबल है। आप एक एप्लीकेशन पे विजिट जरूर कर सकते हैं। Thank you so much, stay happy, stay healthy.